जस्ट आई थिंक दैट कि इसके बारे में जो है हमें एक फोकस करने की ज़रूरत है। तो मैंने इस पे एक नोटिस किया है, आरटीओ बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है मीशो के प्लेटफॉर्म पे। इसके कारण जो है आरटीओ का जो फीस लगता है, इससे जो है सेलर को काफ़ी ज़्यादा लॉस जाता है और सेलर जो है एग्जिट कर रहा है। इसके लिए जो है मीशो ने अभी न्यू पॉलिसी भी लॉन्च किया है। जैसे ही इनको ये रियलाइज़ हुआ कि रिटर्न शिपिंग चार्ज जो है काफ़ी ज़्यादा सेलर्स को लग रहा है, तो उन्होंने जो है अपना रिटर्न शिपिंग चार्ज भी अभी ज़ीरो कर दिया है, ज़ीरो परसेंट कर दिया। देन नेक्स्ट वन था कि जो कस्टमर है, कस्टमर की एंड से जो अभी शिपिंग चार्ज, मतलब कस्टमर की एंड से अगर कुछ प्रोडक्ट्स रिटर्न आता है तो उस पर जो है आपको शिपिंग चार्ज देना पड़ता है। तो this is same thing for all platform. ये आप कौन से भी प्लेटफॉर्म पे चले जाओ, आपको जो है सेम थिंग देखने को मिलेगा। बस अभी फोकस करने की चीज़ यहाँ पे यही है कि आपका जो ऑर्डर है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर्स आपके बढ़ जाते हैं, इसके लिए जो है आपके आरटीओ भी बहुत सारे रिटर्न आते हैं। इतने सारे लोग हैं इंडिया में, बहुत सारे, आपको भी पता है। सो, अगर ऑब्वियसली आपका सेल यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है तो आपके आरटीओ, आपका जो प्रॉफिट लॉस का जो स्टेटमेंट है उसमें भी थोड़ा बहुत आपको जो है प्रॉफिट लॉस देखने को मिलेगा। सो, आपको जो है वो एक्सेप्ट करना ही है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि है आपको किस तरह से जो है मीशो के साथ में या फिर किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ में बिजनेस करना है। इस टाइम पे मैं ज़्यादा मोस्टली फोकस कर रही हूँ मीशो के ऐप पे, क्योंकि अगर आपको पता है तो नॉर्मल से नॉर्मल जो इंसान है वो भी आज ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करने का सोच रहा है, जस्ट बिकॉज ऑफ मीशो। आप ही मुझे बताइए, इतने सालों में जो है क्या आप लोगों में से कितने ऐसे न्यू सेलर होंगे जिन्होंने जो है न्यू स्टार्टअप किया है मीशो के साथ में, न्यू जर्नी अपना स्टार्ट किया है मीशो के साथ में। और बहुत सारे सप्लायर ऐसे भी हैं इसमें जिनको जो है जिनको जो है यहाँ पे प्रॉफिट।